Hello friends, I am Aditya, welcoming you all in our online learning platform. आज के इस वीडियो में हम PREAMBLE OF INDIAN CONSTITUTION, भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर डिस्कशन करेंगे। ये वीडियो प्रस्तावना से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं, इंपॉर्टेंट जानकारी है, जो कुछ भी है वो सब कुछ आपका क्लियर कर देगी। इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले मैं आपके सामने तीन क्वेश्चंस रखूंगा, उसके बाद इस वीडियो की शुरुआत करूंगा। मेरा पहला क्वेश्चन होगा कि whether the PREAMBLE is a part of Indian CONSTITUTION, यानी क्या प्रस्तावना या उद्देशिका भारतीय संविधान का भाग है। दूसरा क्वेश्चन होगा मेरा, is PREAMBLE amendable, यानी क्या प्रस्तावना में संशोधन किया जा सकता है। तीसरा प्रश्न होगा कि अब तक संविधान के प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन किया जा चुका है। इन तीनों प्रश्नों को आप दिमाग में बैठाए रहेंगे। और देखिए, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि जब ये वीडियो की एंड होगी, यानी वीडियो ख़त्म होते ही आपको ये तीनों क्वेश्चंस के जवाब मिल चुके होंगे। तो चलिए विदाउट एनी डिले स्टार्ट करते हैं। और एक चीज़ और, ये जो सीरीज़ है POLITY की चल रही है, ये बिल्कुल बाइलिंगुअल सीरीज़ है। इसमें आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपको चीज़ें समझाई जाती हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं प्रस्तावना शब्द की, यानी जो ये वर्ड है PREAMBLE, इसका मीनिंग क्या है। देखिए, ये PREAMBLE एक शब्द है इंग्लिश का, जिसका हिंदी में मीनिंग प्रस्तावना भी होता है और साथ ही साथ उद्देशिका भी होता है। ये शब्द जो है वो लैटिन भाषा के प्रियम्बलस से लिया गया है। ये कौन सा वर्ड है? प्रियम्बलस। इसको आप ध्यान से याद रखेंगे। इसका मीनिंग क्या होता है? इसका मीनिंग होता है टू गो बिफोर और इंट्रोडक्शन। इसका क्या मीनिंग होता है? टू गो बिफोर और इंट्रोडक्शन, यानी कि परिचय आप कह सकते हैं। ठीक है, ये चीज़ आपको क्लियर हुई कि कहाँ से PREAMBLE वर्ड, ये शब्द का ओरिजिन हुआ है। अब हम आगे चलते हैं। देखिए, इसमें हम देखते हैं कि जो संविधान की उद्देशिका है, प्रस्तावना है, उसका सिंपल सा डेफिनेशन या सिंपल सा मीनिंग क्या होता है। देखिए, जो हमारे यहाँ PREAMBLE है, उद्देशिका है या कह लीजिए आप प्रस्तावना है, इसका सिंपल सा मीनिंग होता है इंट्रोडक्शन और प्रीफेस टू द CONSTITUTION, यानी संविधान का परिचय या प्रस्तावना। ये बिल्कुल सिंपल सा इसका डेफिनेशन है। अब हम आगे बात करते हैं कि इसमें क्या निहित है। तो it contains the summary और एसेंस ऑफ द CONSTITUTION. इसमें संविधान का सारांश या सार निहित होता है। यानी यूँ कह लीजिए कि हमारे संविधान का क्या उद्देश्य है या क्या उसका विचार है, किस फिलॉसफी, किस दर्शन पे वो आधारित है, ये सभी बातें, उसके क्या संविधान की आकांक्षाएं हैं, एस्पिरेशंस जिसे हम कहते हैं, प्रिंसिपल्स क्या हैं, ये सभी चीज़ें हमारे संविधान की प्रस्तावना में निहित है, यानी PREAMBLE में ये चीज़ें शामिल की गई हैं। अब देखिए, ये भी पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम कहते हैं, बात करते हैं कि संविधान की जो प्रस्तावना है, PREAMBLE है, उसको बहुत से लोगों ने अलग-अलग नाम दिया है। हम यहाँ पे एक एग्जांपल लेते हैं एन ए पालकीवाला जी का। ये एक इमिनेंट ज्यूरिस्ट हैं, आप कह सकते हैं बहुत ही प्रसिद्ध कानूनविद थे, अभी तो इनकी मृत्यु हो चुकी है। इन्होंने हमारे PREAMBLE को कहा था the identity card of the constitution. इनकी एन ए पालकीवाला जी ने हमारे भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है उसको कहा था कि ये हमारे संविधान का परिचय पत्र है, ये आप बिल्कुल ध्यान से याद रखेंगे। ऐसे ही बहुत से लोगों ने कहा है, जैसे अगर हम एग्जाम्पल लें के एम मुंशी जी का, तो के एम मुंशी जी ने कहा था हमारे PREAMBLE को लेकर के कि PREAMBLE is the horoscope of our sovereign democratic republic. यानी जो ये PREAMBLE है, प्रस्तावना है, ये हमारे संप्रभु संपन्न लोकतांत्रिक गणराज्य का कुंडली जिसे कहते हैं या राशिफल कहते हैं हिंदी में होरोस्कोप को, वो है। मैं फिर रिपीट करता हूँ, उन्होंने ये कहा था कि PREAMBLE is the horoscope of our sovereign democratic republic, ये कहा था उन्होंने। तो ऐसे ये हमारा PREAMBLE कुल मिलाकर के इतना समृद्ध है, इतना महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है, तो इसको जानना बहुत ज़रूरी है इसके बारे में। तो आइए अब हम आगे डिस्कस करते हैं। देखिए, जब हम आगे चलते हैं यहाँ पे तो हमारी चीज़ें अब तक क्लियर हो चुकी हैं कि प्रस्तावना है क्या। अब देखिए, किसी भी चीज़ की एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड होती है, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि होता है। उसकी अगर हम बात करें तो हमारे भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है, इसका आधार क्या है, इसका बेस क्या है, इसका फाउंडेशन क्या है। देखिए, आप सबको पता होगा, मैंने अपने फर्स्ट वीडियो में बताया हुआ है ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन के बारे में, उद्देश्य प्रस्ताव के बारे में। ये जो है इसको ड्राफ्ट और इसको प्रेजेंट किया गया किसके द्वारा, पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा। और देखिए, ये 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में प्रस्तुत किया गया था, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में इसको रखा गया था। और इसको जो है 22 जनवरी 1947 को हमारे संविधान सभा के द्वारा इसको स्वीकृत कर लिया गया या स्वीकार कर लिया गया। अब देखिए, अडॉप्ट करने के बाद क्या स्थिति हुई कि यही जो उद्देश्य प्रस्ताव था जो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के द्वारा प्रस्तुत किया गया था, वही बाद में क्या हो जाता है, हमारा PREAMBLE बन जाता है। क्या बन जाता है, प्रस्तावना बन जाता है। Ultimately it becomes the PREAMBLE. ये आपको चीज़ें क्लियर हुई होंगी कि हमारे भारतीय संविधान की जो प्रस्तावना है उसका आधार क्या है, उसका फाउंडेशन क्या है। आइए आगे चलते हैं। देखिए, ये हमारा है प्यारा भारतीय संविधान की प्रस्तावना। आप बिल्कुल इसको समझ पा रहे होंगे, इसको क्लियरली देख पा रहे होंगे। आप इसको बिल्कुल ध्यान से जब पढ़ेंगे तो बहुत सी बातें आपको क्लियर हो जाएंगी। जैसे स्टार्टिंग ऐसे है, we the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all its citizens justice, social, economic and political. इस तरीके से पूरा ये हमारा PREAMBLE है। अब इसका हम हिंदी वर्जन देखते हैं, इसमें क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, इससे क्या चीज़ें निकल के आ सकती हैं, उसको मैं अभी डिस्कस करूंगा। अब देखिए, ये हमारा हिंदी वर्जन है। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी पंथ निरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणराज्य बनाने के लिए तथा उसके समस्त नागरिकों को, ऐसे करके है। इसमें देखिए ये जो स्टेटमेंट है इंग्लिश में we the people of India और हिंदी में हम भारत के लोग, ये मतलब कितना एनर्जेटिक है, नहीं इतना ऊर्जावान हमें बना देता है, मतलब हमें प्रेरित करता है कि आखिर ये संविधान किसने बनाया, हम लोगों ने बनाया है, यही कहने का मतलब है। आइए आगे डिस्कस करते हैं। इसमें बहुत सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है, आप इसको ध्यानपूर्वक पढ़ भी सकते हैं, बहुत सी चीज़ें इंपॉर्टेंट है इसमें। आइए आगे देखते हैं। देखिए जब बयालीसवां संशोधन होता है हमारे भारतीय संविधान में, यानी कि फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट जब होता है तो स्थिति क्या होती है, तीन शब्द हमारे प्रस्तावना में जोड़ दिए जाते हैं। वो कौन से शब्द होते हैं? सोशलिस्ट पहला शब्द होता है, दूसरा शब्द होता है पंथ निरपेक्ष यानी कि सेकुलर, तीसरा शब्द होता है इंटीग्रिटी यानी अखंडता। ये तीनों शब्द ऐसा नहीं है कि इनकी भावनाएं हमारे संविधान में उन्नीस सौ छिहत्तर के पहले नहीं थी। इनकी भावनाएं हमारे संविधान में जब से हमारा संविधान लागू हुआ, बनकर तैयार हुआ, उसी समय से है, लेकिन इन तीन शब्दों को जोड़ा गया उन्नीस सौ छिहत्तर में। एक बात आपको क्लियर होनी चाहिए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट संविधान संशोधन था, फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1976 का जो है, इसे हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं। ऐसे भी क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। आई थिंक चीज़ें क्लियर हो गए होंगे। हम अभी आगे इसको डिस्कस करेंगे डिटेल में कि ये वर्ड्स का मीनिंग क्या है, इनका अर्थ क्या है। आइए अब हम बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की जो कि हमारे PREAMBLE से निकल कर आती हैं। देखिए सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये निकल कर आता है, जो स्टेटमेंट पहला है उसमें we the people of India जो बात कही गई है वो बहुत ही एनर्जेटिक और बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड्स कह लीजिए आप है। ये बताता है कि जो हमारा भारतीय संविधान है उसका सोर्स क्या है, उसका अल्टीमेट सोर्स क्या है, हमारे भारत के लोग हैं, we the people of India, यानी हम भारत के लोग ही उसके निर्माता हैं, उसके स्रोत हैं कह लीजिए, यानी जो अथॉरिटी है वो भारत के लोगों के पास है। क्लियर हो गया होगा। क्या होता क्या है कि जब संविधान सभा का गठन हुआ होता है तो वो भारत के लोगों द्वारा ही होता है, अप्रत्यक्ष निर्वाचन से या प्रत्यक्ष निर्वाचन से, यानी हमारे बिहाफ ऑफ, हमारे बिहाफ पे, on the behalf of people constituent assembly बनती है और वही जो है संविधान का निर्माण करती है। तो कहीं ना कहीं अल्टीमेट पावर किसके पास आता है, लोगों के पास आता है। आई थिंक ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। मैं बात करता हूँ नेचर की। हमारा ये जो PREAMBLE है हमारे भारतीय संविधान और भारतीय POLITY की, यानी इंडियन POLITY जो है, यानी भारत जो देश है उसकी प्रकृति को भी बताता है। देखिए क्या कहता है, sovereign socialist secular democratic and republic, यानी कि संप्रभुता संपन्न, समाजवादी, पंथ निरपेक्ष, लोकतांत्रिकात्मक एंड रिपब्लिक। हमारा देश जो है ये इन प्रकृति से भरा हुआ है। अब एक चीज़ और है, यहाँ से क्वेश्चन एक बनता है और BHU के LLB के एग्ज़ाम में, फाइव ईयर LLB के, थ्री ईयर LLB के एग्ज़ाम में लास्ट ईयर ये क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन क्या पूछा था कि इसको आप सही करेक्ट ऑर्डर में आप इसको अरेंज करना था, यानी क्या क्रोनोलॉजी है इस वर्ड की आपको उसमें अरेंज करना था।
देखिए इसका करेक्ट क्या है, जो ऑर्डर है इसका sovereign, socialist, secular, democratic and republic, यानी कि ट्रिपल एस डी आर, एक ट्रिक्स बन सकता है ट्रिपल एस डी आर, ठीक है। तो आई थिंक आपको ये चीज़ याद हो जाएगी, आप भूलेंगे इसको नहीं, ये इंपॉर्टेंट है, इसका जो ऑर्डर है करेक्ट ऑर्डर, इसको आप याद रखेंगे। अब देखिए, अब हम बात करते हैं कि ये किसकी बात करता है, जो हमारा PREAMBLE है वो बात करता है उद्देश्य की बात करता है कि हमारे भारतीय संविधान की, भारत राष्ट्र के उद्देश्य क्या है एक तरीके से। देखिए अब ये भारतीय संविधान की जब उद्देश्य की बात करता है तो उसमें क्या आता है, justice, liberty, equality and fraternity. देखिए जस्टिस न्याय, लिबर्टी आपकी स्वतंत्रता की बात करता है, इक्वलिटी क्या है यानी समानता, हर एक चीज़ की समानता हो, ऐसा ना हो कि किसी को अपार संभावनाएं मिल जाएं कुछ कार्य करने के लिए, किसी को कोई अवसर ही ना मिले कि वो कुछ कर पाए, तो ऐसी समानता हो, हर एक प्रकार से समानता हो। बात आती है फ्रेटर्निटी की, यानी बंधुता हो, लोगों के बीच भाईचारे की भावना हो, ऐसा ना हो कि हम एक दूसरे के प्रति द्वेष की भावना रखें। तो इन सब गुणों से हमारा भारतीय संविधान भरा हुआ है, ठीक है। एक और इम्पॉर्टेंट बात हमारे इस PREAMBLE से निकल के आती है, वो इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है, नवंबर 26 1949, ये भी उसमें लिखा हुआ है कि देखिए ये डेट क्यों इंपॉर्टेंट है, इस दिन हमारे संविधान को स्वीकार किया गया था, अंगीकृत किया गया था, ठीक है। It is the date of adoption of our constitution. यहाँ तक चीज़ें आपको बिल्कुल क्लियर हुए होंगी। अब हम आगे आते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स क्या हैं उनको हम देखेंगे। देखिए पहला ही इंपॉर्टेंट कीवर्ड आता है सॉवरेन का। सॉवरेन का मतलब क्या है, संप्रभुता संपन्न है हमारा राष्ट्र। एक चीज़ बात आप एकदम ध्यानपूर्वक याद रखिएगा। देखिए संप्रभुता संपन्न कहने का सेंस क्या है कि हमारी कंट्री जो है वो बिल्कुल इंडिपेंडेंट है और हमारे यहाँ कोई एक्सटर्नल इंटरफेरेंस नहीं होगा, यानी हमारा जो सीमा क्षेत्र है, यानी जो हमारी टेरिटरी है, उसमें क्या है कि उसमें अगर कोई इंटरनल अफेयर है या एक्सटर्नल अफेयर है तो उसमें हम उस क्षेत्र के लिए निर्णय लेने के लिए हम स्वतंत्र हैं। ऐसा नहीं है कि हमें किसी बाहरी शक्ति की या एक्सटर्नल पावर की ज़रूरत है। तो हमारा देश जो है वही सर्वोच्च सर्वोच्च है, हमारे देश की जो जनता है वही सर्वोच्च है। क्वेश्चन पूछा जाता है कि सॉवरेनिटी इन इंडियन POLITY कह लीजिए लाइज विथ, ऐसे भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और ये ऐसे एग्जाम एग्जाम ऐसे क्वेश्चन जो हैं एग्जाम में आए हुए हैं। तो उसका आंसर क्या हो जाएगा, पीपल ऑफ इंडिया, यानी नागरिकों में संप्रभुता जो है वो निहित है, ठीक है। आई थिंक ये चीज़ें आपको क्लियर होंगी। सॉवरेनिटी का सिंपल सा मीनिंग यही है कि बाहरियों का जो है यानी एक्सटर्नल पावर्स की कोई इंटरफेरेंस नहीं होगी, हम स्वतंत्र हैं अपने यहाँ, अपनी जो हमारा दायरा है, सीमित एक टेरिटरी है, उसमें हम अपने निर्णय लेने के लिए स्वतंत्र हैं। बात करते हैं सोशलिस्ट की, समाजवादी शब्द भी जुड़ा हुआ है। देखिए इस शब्द को जो है फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 के थ्रू इसको ऐड किया गया था हमारे PREAMBLE में। और इसका जो है यहाँ पे एक चीज़ आपको समझनी इंपॉर्टेंट है।
एग्ज़ाम में तो पूछा ही जाता है कि कब ये जोड़ा गया। ये जो फिलॉसफी है, हमारी सोशलिज्म की जो फिलॉसफी है हमारे भारतीय संविधान में, वो कम्युनिस्ट सोशलिज्म नहीं है, वो इंडियन ब्रांड ऑफ सोशलिज्म है। आप इसको ध्यानपूर्वक याद रखिएगा। ये जो है मार्क्स और जो गांधी, गांधीज़म की क्या कहते हैं सोशलिज्म है, वो दोनों का ब्लेंड कह सकते हैं। लेकिन वो झुका किस तरफ है, वो गांधी की जो समाजवाद है, यानी गांधी की जो सोशलिज्म है उस तरफ ज़्यादा वो झुका हुआ है। देखिए, और ये जो हमारे यहाँ फिलॉसफी है हमारे भारतीय संविधान में, वो पंडित जवाहरलाल नेहरू और महात्मा गांधी की जो फिलॉसफी है उसके दर्शन से प्रभावित है, या कह लीजिए प्रेरित है। ठीक है, इसका उद्देश्य क्या है? वेलफेयर स्टेट। ठीक है, वेलफेयर स्टेट यानी कि एक राज्य का ऐसा विकास हो, उद्देश्य यानी कि कल्याण राज्य की बात ऐसे की जाती है कि जहाँ पे अवसर की उपलब्धता सबके पास समान हो, गरीबी न हो, बीमारी न हो, समाज में बंधुता हो, समाज एक सामूहिक रूप से विकास करे। देखिए, और हमारे यहाँ जो अर्थव्यवस्था है वो कैसी है? मिक्स्ड है। लेकिन जो कम्युनिस्ट सोशलिज्म है वहाँ पे देखिए, वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे ये सोच होती है, वहाँ पे एक ऐसी विचारधारा होती है कि जो कुछ भी है वो सब गवर्नमेंट के कंट्रोल में रहे। लेकिन हमारे यहाँ भारत में ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ क्या है कि पब्लिक और प्राइवेट दोनों सेक्टर्स का मदद लेते हुए हमें अपने देश को आगे बढ़ाना है। इसलिए हमारा जो अर्थव्यवस्था है वो मिक्स्ड इकोनॉमी है। इसको भी आप समझिएगा, ये सोशलिज्म से भी रिलेटेड है। यहाँ पे आपको कन्फ्यूजन होती है आखिर समाजवाद में तो सब चीज़ें राज्य के नियंत्रण में आती है, राज्य के कंट्रोल में रहती है, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। हमारे यहाँ सोशलिज्म है, लेकिन वो जो है बात करता है कि हम सामूहिक रूप से विकास करेंगे, इसमें प्राइवेट सेक्टर का भी योगदान रहेगा और पब्लिक सेक्टर का भी योगदान रहेगा। तो आई थिंक ये चीज़ें बिल्कुल अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। अब हम आगे बात करते हैं कि सेकुलर की बात करते हैं। देखिए, सेकुलर की जब हम बात करते हैं पंथ निरपेक्षता की, तो यहाँ बहुत सी चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी, समझने को मिलेंगी। ये शब्द भी हमारे भारतीय संविधान में फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 यानी बयालीसवें संशोधन के माध्यम से ही जोड़ा गया। हमारे यहाँ जो है, जो राज्य है हमारा, यानी इंडिया देश जो है, इसका कोई धर्म नहीं है। इंडी, इंडिया हैज़ नो रिलीजन, यानी देश का, स्टेट का, राज्य का कोई धर्म नहीं है। हमारे यहाँ क्या है, पॉजिटिव सेकुलरिज्म है, यानी सकारात्मक क्या है हमारे यहाँ जो है, हमारे यहाँ सकारात्मक यूँ कह लीजिए धर्म धर्मनिरपेक्षता है या पंथ निरपेक्षता है। कहने का सेंस ये है कि हम किसी भी धर्म का पालन कर सकते हैं और साथ ही साथ हम सभी धर्मों के प्रति एक समभाव रखेंगे। ऐसा नहीं है कि किसी को बढ़ावा देंगे, किसी को हम परेशान करेंगे या फिर ऐसी कुछ विद्वेष की भावना नहीं रहेगी, सभी के प्रति समभाव की भावना रहेगी। ये है हमारे यहाँ पॉजिटिव सेकुलरिज्म। और जैसे कुछ और देश हैं, जैसे मान लीजिए फ्रांस है एग्जांपल अगर हम लेते हैं तो वहाँ पे आप पब्लिकली रिलीजन प्रैक्टिस नहीं कर सकते हैं, लेकिन हमारे यहाँ भारत में ऐसा नहीं है। हम किसी भी धर्म को, धर्म को अपना सकते हैं, उसका प्रचार प्रसार कर सकते हैं। ये भी ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। और इसीलिए हमारे भारतीय संविधान में right to freedom of religion भी है, जो कि आर्टिकल 25 से आर्टिकल 28 तक हमारे भारतीय संविधान में है। यानी कि यहाँ धार्मिक स्वतंत्रता का भी अधिकार है, वो अनुच्छेद 25 से 28 तक वह उसमें उल्लिखित है, हमारे भारतीय संविधान के अनुच्छेद 25 से 28 तक में उल्लिखित है। अब बातें आपको क्लियर होंगी कि आखिर पंथ निरपेक्षता या धर्म निरपेक्षता क्या है। अब हम आगे बात करते हैं डेमोक्रेटिक लोकतंत्रात्मक की। देखिए, जब लोकतंत्र की बात की जाती है तो यहाँ पे दो शब्द निकल कर आता है। जो डेमोक्रेसी शब्द है वह दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है। पहला शब्द क्या है उसमें, डेमो। डेमो का मतलब होता है पीपल, और क्रेसी जब आता है तो उसका मतलब होता है रूल। ये बात आपको क्लियर हो गया। लोकतंत्र यानी लोगों का शासन। अब्राहम लिंकन का डेफिनेशन आपको याद होगा, democracy is the government for the people, by the people, of the people, ऐसे करके है उसका सीक्वेंस जो भी है, लेकिन कहने का सेंस यही है कि लोगों के लिए, लोगों का और लोगों द्वारा, यही डेमोक्रेसी है, ठीक है। और डेमोक्रेसी कितने प्रकार की होती है? डेमोक्रेसी दो प्रकार की होती है, आप सब जानते हैं। एक होता है डायरेक्ट डेमोक्रेसी, एक होता है इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी। यानी जो इनडायरेक्ट डेमोक्रेसी होती है उसे ही हम क्या कहते हैं, रिप्रेजेंटेटिव डेमोक्रेसी भी कहते हैं, यानी प्रतिनिधि लोकतंत्र भी कहते हैं। देखिए हमारे यहाँ क्या है, कॉन्स्टिट्यूशन है, संविधान है, संविधान के तहत सरकार बनती है और सरकार बनती है by the will of people, यानी लोगों के इच्छा से हमारे यहाँ संविधान के तहत सरकार बनती है। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। डेमोक्रेसी के बारे में आपको ये चीज़ें पता हो गई होंगी। साथ ही साथ हमारे यहाँ यह भी प्रावधान है कि जब भी व्यक्ति वयस्क हो जाता है, 18 वर्ष का हो जाता है, तो उसको वोट देने का अधिकार मिल जाता है। ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। आगे चलते हैं, एक और इम्पोर्टेंट वर्ड आता है रिपब्लिक का। देखिए जो गणराज्य की जब हम बात करते हैं तो यहाँ क्या है, यहाँ पे आपको समझने की ज़रूरत है। ये रिपब्लिक जो है जस्ट अपोजिट ऑफ हेरिडिटी है, मोनार्की है, ठीक है। जैसे कि मोनार्किज्म में क्या होता है कि वहाँ कोई भी चीज़ जो है वो हेरिडिटी से ट्रांसफ़र होती है, ठीक है। लेकिन यहाँ रिपब्लिक में क्या होता है कि आप इलेक्टेड होते हैं। जैसे मान लीजिए मोनार्की में क्या है कि जैसे कि पिता है शासक या रूलर, उसके बाद बेटा बन जाएगा, उसके बाद उसका बेटा बन जाएगा, तो इस तरीके से चीज़ें चलती हैं। लेकिन रिपब्लिक में ऐसा कुछ भी नहीं होता है। हमारे यहाँ जो real head of the government है, प्राइम मिनिस्टर हमारे वो हैं, और नॉमिनल हेड कौन है, president. Both are elected not nominated by heredity. दोनों जो है वो निर्वाचित होते हैं, वो भले ही अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित हों लेकिन निर्वाचित होते हैं, कहने का सेंस यह है। तो वो क्या है, वहाँ पे मोनार्किज्म नहीं है, यहाँ पे क्या है, गणराज्य है। आई थिंक आपको दोनों चीज़ें क्लियर होंगी, ठीक है। मैंने मोनार्किज्म का एग्जांपल इसलिए दिया कि आपको चीज़ें समझने में आसान हो, आसानी होगी। यहाँ पे जस्ट रिपब्लिक का अपोजिट आप मोनार्किज्म को समझ सकते हैं।
बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अब हम आगे चलते हैं। देखिए अब यहाँ पे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन हमारा आ जाता है। आता ये है, हम दो क्वेश्चंस पहले लेते हैं। क्वेश्चन ये है कि whether PREAMBLE is a part of Indian CONSTITUTION और नॉट। दूसरा क्वेश्चन हमारा है कि क्या PREAMBLE जो है उसमें संशोधन किया जा सकता है, इज PREAMBLE अमेंडेबल। ये दोनों प्रश्न हैं। अभी तुरंत, अ, कुछ मिनटों में आपको ये दोनों प्रश्न बिल्कुल क्लियर हो जाएंगे। उसको जानने से पहले हम यहाँ पर बात करते हैं संविधान के आर्टिकल 368 की। अनुच्छेद 368 कहता है power of parliament to amend the CONSTITUTION and procedure, यानी भारतीय संविधान में जो संशोधन करने की शक्ति है वह संसद में निहित है और उसकी क्या प्रक्रिया है, ये बातों का वर्णन आपको कहाँ मिलता है, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 368 में, यानी आर्टिकल 368 में आपको ये चीज़ें मिलती हैं। जब आप ये जान जाते हैं तब हम आगे चलते हैं। देखिए पहला केस एक बहुत ही इंपॉर्टेंट केस आता है हमारे सामने, वो आता है बेरुबरी यूनियन का। देखिए रे बेरुबरी वर्सेस यूनियन का केस है 1960 का। इसमें सुप्रीम कोर्ट कहता है, the Supreme Court stated that PREAMBLE is not a part of the CONSTITUTION. यूँ कहता है सुप्रीम कोर्ट कि जो, अ, प्रस्तावना है वह भारतीय संविधान का, अ, भाग है ही नहीं, तो हम उसमें संशोधन कैसे, कैसे, अ, कैसे कर सकते हैं। ये दोनों बात एक किस केस में कही जाती है, रे बेरी, अ, versus union of India case होता है 1960 का। जब 1973 में एक केस आता है केशवानंद भारती केस, तो उसमें सुप्रीम कोर्ट कहता है कि हमसे गलती हो जाती है। Supreme Court stated that PREAMBLE is a part of the CONSTITUTION. तो उस केस में कहता है सुप्रीम कोर्ट कि हमसे गलती हो जाती है और ये जो, अ, अ, PREAMBLE है, प्रस्तावना है, वो भारतीय संविधान का पार्ट है। पार्ट कैसे है, भाग कैसे है, आप इसको समझिए, क्योंकि प्रस्तावना को भी सेम उसी प्रोसीजर से भारतीय संविधान में, इंडियन CONSTITUTION में, अ, शामिल किया गया है, जैसे अन्य प्रोविजंस को शामिल किया गया है, अन्य प्रावधानों को हमारे भारतीय संविधान में शामिल किया गया है। तो ठीक जब वही प्रक्रिया, उसी प्रोसेस को फॉलो किया गया है PREAMBLE के भी, अ, संबंध में, तो फिर ये कैसे भारतीय संविधान का भाग नहीं है। इसी तर्क पे, इसी पॉइंट पे सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि जी बिल्कुल सही है और ये जो PREAMBLE है वो हमारे भारतीय संविधान का भाग है। जब भारतीय संविधान का भाग है तो वो बाय डिफ़ॉल्ट उसमें संशोधन किया जा सकता है। कैसे? संविधान के अनुच्छेद 368 का प्रयोग करते हुए। यहाँ पे संसद के पास शक्ति है कि वो, अ, संविधान में संशोधन कर सकती है। तो यही अगला स्टेटमेंट आता है, PREAMBLE can be amended but can not interfere with the basic structure. यानी कि जो PREAMBLE है उसमें बदलाव संशोधन तो किया जा सकता है, लेकिन जो बेसिक स्ट्रक्चर है, जो, अ, बेसिक एक ढांचा है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। तो अब आपके मन में आ रहा होगा कि जो फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट हुआ 1976 का, उसमें तो बदलाव हुआ, तीन शब्द जोड़े गए। तो वो जो तीन शब्द जोड़े गए वो हमारे बेसिक स्ट्रक्चर में कोई छेड़छाड़ नहीं कर रहे थे, वो हमारे प्रस्तावना को, वो हमारे भारतीय संविधान को और समृद्ध बना रहे थे। They were making our PREAMBLE, uh, more and more strong. ठीक है, तो वो जब वो अच्छा, अ, बना रहे थे कोई भी चीज़ अच्छी हो तो उसको हम कैसे इनवैलिड डिक्लेयर कर सकते हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये बिल्कुल जो अमेंडमेंट हुआ वो बिल्कुल लीगल है, उसको उसने लीगल डिक्लेयर कर दिया। अब ये चीज़ें आपको क्लियर होंगी। और देखिए, भारतीय संविधान के प्रस्तावना में केवल एक बार संशोधन हुआ है, वही फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976। तो जो तीनों क्वेश्चंस मैंने स्टार्टिंग में आपसे, अ, साम-, आपके सामने रखा था वो बिल्कुल अब क्लियर हुआ होगा। अब आइए अब हम आगे चलते हैं अपने प्रैक्टिस की ओर, यानी कि इस वीडियो सीरीज, इस वीडियो में हमने जो भी चीज़ें पढ़ी हैं, जो भी चीज़ें समझी हैं, उनके बेसिस पे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। देखिए, हमारा पहला क्वेश्चन होगा, till now the PREAMBLE of Constitution of India has been amended for how many times, यानी कि अब तक हमारे भारतीय संविधान की प्रस्तावना में कितनी बार संशोधन किया जा चुका है, यही हमसे क्वेश्चन कह रहा है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ओनली वंस। कब किया गया था, 1976 में फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के थ्रू। अगला क्वेश्चन है, which case determined that the PREAMBLE is a part of constitution. ये बहुत इंपॉर्टेंट केस है, बार बार आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, पूछा जाता भी है। देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, केशवानंद भारती केस। ठीक है, बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, in which amendment did the PREAMBLE amended. हमसे यह पूछ रहा है कि किस संशोधन में जो भारतीय संविधान की प्रस्तावना है उसमें संशोधन किया गया था। तो ये कौन सा अमेंडमेंट था, ये था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट। ठीक है, बिल्कुल आपको क्लियर रहना चाहिए। अब देखिए इसको हम क्या कहते हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, ये भी बात आप याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। अब आगे चलते हैं हम, हमारा अगला क्वेश्चन है fourth question, the constitution of India derives its ultimate authority from. हमसे क्वेश्चन यह कह रहा है कि जो हमारा भारतीय संविधान है वह अपनी सर्वशक्ति जो है वह कहाँ से प्राप्त करता है। वह जो है मैंने आपको शुरुआत में ही बताया कि वो भारत के लोगों से नहीं, भारत के नागरिकों से प्राप्त करता है, from the people of India. ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, which of the following words is not included in the PREAMBLE of the Indian constitution. हमसे क्वेश्चन ये कह रहा है कि इनमें से, यानी जो फोर ऑप्शंस दिए हुए हैं उनमें से कौन सा शब्द जो है वो भारतीय संविधान के PREAMBLE में नहीं है। तो देखिए इसका, अ, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, लिबर्टी है, बिल्कुल है, जस्टिस भी है, इक्वालिटी भी है, डिग्निटी जो है वो है क्या, बिल्कुल है। आप इसका आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ठीक है, देखिए मैं ही बता देता हूँ इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, डिग्निटी। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। Which of the following words was added to the PREAMBLE by the second by the forty second constitutional amendment. प्रश्न ये पूछ रहा है कि बयालीसवें संशोधन के तहत भारतीय संविधान की, अ, प्रस्तावना में या उद्देशिका में कौन सा शब्द जोड़ा गया था। तो वह कौन सा शब्द था, वो था सोशलिस्ट। ठीक है, कौन सा शब्द था, सोशलिस्ट था। अगला क्वेश्चन है seventh question, From which country Indian constitution borrowed PREAMBLE. हमसे क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि हमारे भारतीय संविधान में जो प्रस्तावना ली गई है या इसका कॉन्सेप्ट लिया गया है वो किस देश से लिया गया है, तो वो किस कंट्री से लिया गया है, यूएस से, संयुक्त राज्य अमेरिका से, ठीक है। और एक चीज़ और देखिए, जो भाषा है PREAMBLE की, लैंग्वेज ऑफ PREAMBLE, वो कहाँ से लिया गया है, वो ऑस्ट्रेलिया से लिया गया है। कुछ आइडियल्स कहाँ से लिए गए हैं, वो फ्रांस से लिया गया है। तो ये सब चीज़ें भी आप याद रखिएगा, ये आपसे एग्जाम में पूछा जाता है ऐसे क्वेश्चंस। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारा एट्थ क्वेश्चन है, which of the following terms was were added by the forty second amendment act in our PREAMBLE. Question ये कह रहा है कि बयालीसवें संशोधन के तहत हमारे संविधान में कौन से शब्द, कौन से शब्दावलियाँ जोड़ी गई थी। आप इसको ध्यानपूर्वक देखिए और ऑप्शंस को देखिए। पहला ऑप्शन है सोशलिस्ट, सेकुलर और रिपब्लिक। तो इसमें से देखिए सोशलिस्ट जोड़ा गया था, ठीक है, और क्या जोड़ा गया था, सेकुलर। रिपब्लिक तो ऑलरेडी था। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, वन एंड टू, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the PREAMBLE to the Indian constitution is based on the objectives resolution drafted and moved by. मैंने आपको बताया था कि जो हमारे भारतीय संविधान का प्रस्तावना है उसका आधार क्या है, उद्देश्य प्रस्ताव, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन। अब ये पूछ रहा है कि उसको किसने ड्राफ्ट किया था और किसने उसको पेश किया था। इसका करेक्ट आंसर भी मैंने आपको बताया है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, पंडित जवाहरलाल नेहरू। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, When was the Indian constitution adopted. हमारा ये लास्ट क्वेश्चन है। हमसे प्रश्न ये पूछ रहा है कि जो हमारा भारतीय संविधान है उसको कब स्वीकार किया गया था या कब अंगीकार किया गया था। तो इसका करेक्ट आंसर आप सभी जानते हैं, आसान सा क्वेश्चन है, twenty six of November nineteen forty nine, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, twenty six of November nineteen forty nine, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा भारतीय संविधान स्वीकार किया गया था या अंगीकृत किया गया था। तो ये थी पूरी डिस्कशन हमारे भारतीय संविधान की प्रस्तावना के बारे में, PREAMBLE of the Indian constitution. अगर कोई भी डाउट हो आपको तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा। उम्मीद करता हूँ कि आपको चीज़ें बिल्कुल क्लियर हुई होंगी। अगर आप हमारे कोर्सेज से, अ, जुड़ना चाहते हैं, अगर इस तरीके से history, polity, economics, mental ability, numerical ability अगर पढ़ना चाहते हैं तो हमारे कोर्सेज में ज्वाइन होने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं 9519383272 पे, और उसके बाद प्रोसेस को समझ के आप अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको चीज़ें बिल्कुल समझ में आ गई होंगी। इसी के साथ आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।